भारतीय समय के अनुसार कल साढ़े पाँच बजे मैं हीथ्रो airport पहुँच गया था और उसके बाद में करीब पंद्रह मिनट के अंदर ही इमिग्रेशन डिपार्टमेंट वालों ने मुझे बाहर रोका और कहा कि आपके बारे में हमें कुछ रेड अलर्ट है। तो हमने बहुत विनम्रता से पूछा कि आप, हमको तो ऐसा कुछ ज्ञात नहीं है कि किसी भी तरह का कोई हमारे बारे में रेड अलर्ट है, लेकिन यदि आपके पास में है तो आप ज़रूर हमको बताइए, क्योंकि हमने तो बचपन से लेकर के आज तक कोई भी इमोरल और इलीगल काम नहीं किया है, तो हमको भी पता लगना चाहिए कि आखिर हमसे क्या भूल हुई है, तो ज़रूर आपको हम स्पष्टीकरण देंगे। तो उन्होंने कहा नहीं, हम आपको बता नहीं सकते, हम आपसे शेयर नहीं कर सकते, हो सकता है इसमें कुछ भी ना हो और हो सकता है इसमें कुछ हो। तो हमने उनको पूरा सहयोग किया। तो करीब जो है तीन घंटे तक हमें इमिग्रेशन के बाहर तीन चार कुर्सियां लगी हुई थी, वहां पर हमको बैठा करके रखा। और उसके बाद यह कुछ शायद नियम है ऐसा कि तीन घंटे तक आप किसी को बिना कारण बताए रख सकते हैं। तो तीन घंटे के बाद हमने कहा कि हम फिर से इससे विनम्रतापूर्वक पूछना चाहते हैं कि हमसे क्या भूल हुई है या क्या जो है हमारे बारे में आपके पास में क्या रेड अलर्ट है, वो हमारे साथ आप साझा करेंगे तो आप किसी भी बारे में, हमारे वैयक्तिक सामाजिक जीवन के बारे में आपको कोई भी जो है जानकारी चाहिए तो हम देने के लिए तैयार हैं। तो और मैंने कहा हाँ, इतनी बात ज़रूर है, हमारा जो है गवर्नमेंट की जो गलत नीतियां हैं उसको लेकर के, काला धन, भ्रष्टाचार और व्यवस्था परिवर्तन को लेकर के हमारा सरकार के साथ संघर्ष जरूर है। तो आप कोई किसी भी संदर्भ में आपको पूछना है तो आप हमसे पूछिए। उन्होंने पूछा कि आप कितने दिन के लिए आए? मैंने कहा मैं तो यहाँ जो है पाँच दिन के लिए आया हूँ, उसके बाद मैं यूएस चला जाऊंगा। स्वामी विवेकानंद की सार्ध शताब्दी पर यहाँ पर भी कुछ मेरे व्याख्यान होने हैं और उसके बाद America में शिकागो के अंदर जिस स्थान से, जिस हॉल से उन्होंने भाषण दिया था, मुझे वहाँ जाना है। तो हमने अपने ब्रिटेन के और यूएस के सारे प्रोग्राम उनको दे दिए, आने जाने की टिकट उनको दिखा दी। और मैंने कहा मैं तो 2006 से आज तक करीब आठ सालों से लगातार UK और यूएस कई एक एक दो दो महीनों तक के लिए आता रहा हूँ और हम हजारों हमारे यहाँ पर योग शिक्षक हैं जो सबको निःशुल्क योग सिखाते हैं। हमारा यूएस के अंदर और UK के अंदर दोनों जगह ट्रस्ट है, वो सब उनको पेपर भी दिखा दिए। और क्यों फिर उन्होंने तीन घंटे के बाद में हमें कहीं पर नहीं लेकर के गए, ना तो कोई जो है कस्टम डिपार्टमेंट में को आपको यहाँ हमको लेकर के गए, ना कहीं और कहीं। हमसे कहा कि फिर हम आपके सामान की तलाशी लेना चाहते हैं। मैंने कहा आप ज़रूर लीजिए।